गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज से स्टार्ट करें हैं हम sociology optional syllabus में क्या क्या है और किस तरह से हमको unit wise, topic wise, sub topic wise हमको पढ़ना है। और सबसे पहले है तो हम सोशलॉजी ऑप्शनल का जो सिलेबस है हमारे यूपीएससी में, स्टेट पीसीएस में, वो क्या है उसके ऊपर हम थोड़ी चर्चा करेंगे। और मेरा वीडियो बनाने का मकसद वही यही है कि जो विद्यार्थी, जो एस्पिरेंट दिल्ली नहीं जा सकते या सक्षम नहीं है, उनके लिए कुछ ज़्यादा नहीं तो थोड़ा ज्ञान मैं दे सकूँ, जिस नॉलेज की वजह से मैंने मेंस ऑप्शनल लिखा और अच्छे मार्क्स भी प्राप्त किए, और आप भी शायद कुछ परसेंट फ़ायदा उठा सकते हैं। चलो शुरू करते हैं दोस्तों। हमारा ऑप्शन सोशलॉजी यूनिट वाइज क्या है। पहली यूनिट है sociology in sociology the discipline, पहली सब यूनिट है। इसके सब कुछ पार्ट हैं कि जो समाजशास्त्र है उसके पहला है मॉडर्निटी, आधुनिकता, social change in Europe, Europe में जो सामाजिक परिवर्तन है, एमरजेंस ऑफ सोशलॉजी, सोशलॉजी का उद्भव यूरोप में कैसे हुआ, किन परिस्थितियों में हुआ, हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि पहले जैसे चर्च का शासन था, फिर उसके बाद वैज्ञानिक क्रांति आई, औद्योगिक क्रांति आई, फ्रांस की क्रांति आई, और इसके बाद लोगों में वर्ग संघर्ष जैसी विचारधारा उत्पन्न हुई, और इसके कारण एक समाजशास्त्र का उदय, सोशलॉजी इमरजेंस होना स्वाभाविक परिस्थितियाँ उत्पन्न हो गई। और नेक्स्ट हमारी सब यूनिट है scope of subject and comparison with the social science, के जो सोशलॉजी का स्कोप है वो क्या है, माइक्रो है। जिस प्रकार वेबर ने माइक्रो बताया सोशलॉजी को, और दुर्खीम जैसे प्रकार्यवादियों ने इसको मैक्रो बताया, और इसी प्रकार जो तलकट पार्सन जैसे समाजशास्त्रियों ने इसको एक मतलब मिला जुला रूप, हम मतलब हाँ इसको माइक्रो भी नहीं कहा, मैक्रो नहीं कहा, इसने कहा कि समाजशास्त्र पर व्यक्ति का भी प्रभाव है और समाज का भी व्यक्ति के ऊपर प्रभाव है। और इसी प्रकार हम पढ़ेंगे आगे comparison with other science, social science की जो सोशलॉजी है उसका जैसे इकोनॉमिक्स के साथ क्या रिलेशन है, कैसे एक दूसरे के पूरक हैं, हिस्ट्री से क्या तुलना कर सकते हैं हम, क्या समानताएं हैं। और नेक्स्ट हमारी सब यूनिट है सोशलॉजी इन कॉमन सेंस, समाजशास्त्र और सामान्य बोध। कॉमन सेंस मतलब सामान्य बोध जो अनुभव पर आधारित है कि जो कॉमन सेंस है वो कैसे प्रभावित करती है सोशलॉजी को, कैसे इसके लिए कच्ची सामग्री रॉ मटेरियल का काम करती है, और इसी प्रकार सोशलॉजी कैसे कॉमन सेंस को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण है। हमारी सेकंड यूनिट है सोशलॉजी एज ए साइंस। जिस प्रकार कुछ समाजशास्त्रियों ने समाजशास्त्र को साइंस कहा, प्राकृतिक विज्ञान की तरह कहा, लेकिन कुछ ने इसका खंडन करते हुए इसको विज्ञान न कहकर एक विवेचनात्मक विषय, एक सामान्य विषय कहा। इसमें कुछ हैं साइंस, साइंटिफिक मेथड एंड आलोचना, क्रिटिक्स। उसके ये क्या कुछ प्रत्यक्षवादी हैं और कुछ अप्रत्यक्षवादी हैं, जिसको हम पॉजिटिविज्म भी कहते हैं और एंड एंड पॉजिटिविज्म भी कह सकते हैं कि कुछ ने समाज सोशल सोशलॉजी को साइंस की साइंस माना और उसके लिए उसके अध्ययन पद्धति निर्धारित की और कुछ ने उसकी आलोचना की। नेक्स्ट हमारा सब पार्ट है major theoretical stand of research methodology methodology. जो अनुसंधान पद्धति हैं उसमें कौन कौन सी हैं, जिसका प्रकार हम देख सकते हैं हिस्टोरिकल मेथोडोलॉजी मिलेगी हमको, कंपैरिजन मेथोडोलॉजी मिलेगी और इसी तरह हम अन्य जो रिसर्च अनुसंधान है उसके प्रारूप पढ़ेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट हमारा सब टॉपिक है पॉजिटिविज्म और इट्स क्रिटिक्स। ये हमने पढ़ लिया कि कुछ ने पॉजिटिविज्म का अर्थ है कि सोशोलॉजी को एक साइंस कहा, इसको हम प्रत्यक्षवाद भी कहते हैं हिंदी में, और जिसमें पर समाज का प्रत्यक्ष हम अवलोकन करते हैं। लेकिन कुछ ने इसकी आलोचना की कि ये एक विज्ञान नहीं है, एक विवेचनात्मक विषय, जैसे वेबर हैं, नवकांतवादी हैं, न्यूकांतवादी जिसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं, उन्होंने इसकी आलोचना की है। और इस प्रकार जैसे हेबरमास जैसे थिंकर हैं और अदर थिंकर हम आगे आगे टॉपिक के अनुसार पढ़ते रहेंगे। और नेक्स्ट हमारा सब टॉपिक है फैक्ट वैल्यू एंड ऑब्जेक्टिविटी, यानी तथ्य क्या हैं, मूल्य क्या हैं और ऑब्जेक्टिविटी मतलब वस्तुनिष्ठता क्या है, जिसमें हम किसी तरह से बायस नहीं होते, बिल्कुल जो भी है वही हम प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट हमारी सब यूनिट है नॉन पॉजिटिविस्ट मेथोडोलॉजी, मतलब गैर अप्रत्यक्षवादी, गैर प्रत्यक्षवादी विचारधारा क्या है, जिसमें हम सोशोलॉजी को एक विज्ञान नहीं माना। हमारी तीसरी यूनिट है रिसर्च मेथड एंड एनालिसिस, मतलब जो अनुसंधान के जो मेथड हैं, तरीके वो क्या क्या हैं और उसका विश्लेषण कैसे हैं करेंगे हम। इसकी पहली यूनिट है क्वांटी क्वालिटेटिव, जिसको हम कहते हैं गुणात्मक पद्धति। दूसरी है क्वांटिटेटिव यानी मात्रात्मक पद्धति, अर्थात जिस प्रकार हम क्या कहते हैं, जिस प्रकार हम आपको कह सकते हैं कि अगर हम कुछ अध्ययन करते हैं समाज के बारे में, विस्थापन के बारे में, माइग्रेशन के बारे में, उसके क्या कारण हैं, कारण और संबंध क्या है, वो क्वालिटेटिव हो गया। और क्वांटिटेटिव जिस प्रकार गार्डनर ने ऐसे कहा कि इतने आंकड़े हैं, जनसंख्या जनगणना करना है या कितनी बेरोजगारी है, ये आंकड़े हैं, वो एक quantitative method. Technique techniques of data collection यानी जो तथ्य संग्रहण की विधि है, जिस प्रकार हम हम समाज से, समुदाय से, व्यक्ति से डाटा इकट्ठा करते हैं, उसकी क्या क्या विधि है, जिस प्रकार हम कह सकते हैं ऑब्जर्वेशन, अवलोकन, जिस प्रकार इंटरव्यू हम साक्षात्कार कह सकते कह सकते हैं। इसी प्रकार हमारी सब यूनिट है वेरिएबल सैम्पलिंग, हाइपो सैम्पलिंग मतलब सैंपल लेना, तथ्य संग्रहण करना। हाइपोथेसिस ये कल्पना होती है, लेकिन ये प्योर पूरी तरह से बिल्कुल काल्पनिक नहीं होती, तथ्यों पर आधारित होती है। रिलायबिलिटी हम इसके बारे में पढ़ेंगे, रिलायबल क्या है, जिस प्रकार हम अगर शॉर्ट में कहें कि हमारा अगर हम किसी भी अनुसंधान को बार बार रिपीट करते हैं तो हमारा निष्कर्ष, आंसर, कंक्लूजन, परिणाम एक ही आता है, उसको रिलायबल कह सकते हैं। वैलिडिटी, जिसका निष्कर्ष पूरी तरह से ट्रू हो, सत्य हो, ऐसे नहीं अनुभव के आधार पर हो, वो उसको हम वैलिडिटी कहेंगे उसकी। हमारी नेक्स्ट यूनिट है सोशोलॉजिकल थिंकर्स, ये very important unit of sociology optional और कम से कम सौ नंबर।
प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से इसका भूमिका रहती है। वैसे तो हमारे सिलेबस में सिर्फ छः ही थिंकर दिए हुए हैं, लेकिन ये थिंकर सिर्फ एक यूनिट के अनुसार दिए हुए हैं। इससे अलग हमको अलग थिंकर करने पड़ेंगे। जिस प्रकार अगर हम गाँव का अध्ययन करते हैं, विस्थापन का अध्ययन करते हैं, या शहर का अध्ययन करते हैं, माइग्रेशन का अध्ययन करते हैं, या जो स्लम एरिया का अध्ययन करते हैं, उसके लिए हम अलग अलग थिंकर कोट करेंगे। और जैसे इक्वलिटी के लिए हम अलग थिंकर यूज़ करेंगे, अनइक्वलिटी के लिए अलग थिंकर यूज़ करेंगे, स्ट्रेटिफिकेशन के लिए अलग यूज़ करेंगे। लेकिन ये एक यूनिट हमारी, इसमें पहले क्या थिंकर हैं, कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स हैं। हिस्टोरिकल इसके सब यूनिट हैं। हिस्टोरिकल मेटलिज्म मतलब ऐतिहासिक भौतिकवाद क्या है, मोड ऑफ प्रोडक्शन क्या है, उत्पादन प्रणाली क्या है, एलिनेशन क्या है मतलब अलगाववाद क्या है, क्लास स्ट्रगल क्या है, मतलब एक, एक उच्च क्लास यानी higher class and sub class जो लोअर क्लास उसके बीच में जैसे असमानता के कारण सापेक्ष वंचना, रिलेटिविटी मतलब जो डेप्रीवेशन होता है उसके कारण एक तनाव की स्थिति होती है, वो हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारी यूनिट है, सब यूनिट है इमाइल दुर्खिम। इसमें हम वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं division of labour, social fact. जिस सोशल फैक्ट क्या है, इस, इसमें दुर्खीम एक प्रकार्यवादी है, लेकिन इसने कहा कि सोशल सामाजिक तथ्य है, सोशल फैक्ट क्या है, इसका एक वो है कोर विषय वस्तु है जो एक विज्ञान विषय के लिए एक विशेषता होनी चाहिए। सुसाइड है, हम इसमें आत्महत्या पढ़ेंगे किस प्रकार इमाइल दुर्खाम ने यूरोप में अध्ययन किया और आत्महत्या के कारण क्या है, सामाजिक कारण ही बताया इमाइल दुर्खाम ने, जिसको लेकर इसकी आलोचनाएँ भी हुई हैं। रिलीजन और सोसाइटी, धर्म और समाज में क्या आत्मनिर्भरताएं हैं, क्या विभेदन है, क्या सकारात्मक पॉजिटिव एक्ट हैं और क्या नकारात्मक एक्ट हैं। नेक्स्ट हमारी है Max Weber social action. Max, Max, Max Weber क्या एक हमारा नेक्स्ट थिंकर है और इसने क्या बताया कि सोशोलॉजी का जो विषय वस्तु है वो क्या है, सोशल एक्शन है और इसके आइडल प्रारूप हैं। ये एक प्रकार की अध्ययन पद्धति ही लगा के चलो। और इसी प्रकार हम कह सकते हैं authority, bureaucracy, Protestant ethics and spirit of capitalism हम पढ़ेंगे यूनिट वाइज। मैक्स वेबर का ये रोल है समाजशास्त्र में कि जो प्रोटेस्टेंट धर्म है उसने किस प्रकार पूंजीवाद को बढ़ावा दिया यूरोप में, कैपिटलिज्म को बढ़ावा दिया है। और हमारा नेक्स्ट थिंकर होगा तालकट पार्सन, वेरी इंपॉर्टेंट और वेरी मार्केबल। इसमें सिर्फ दो ही है सोशल सिस्टम जिसके थ्रू हम पढ़ेंगे। जो तालकट पार्सन है उसने ए जी I L model दिया, एडेप्टेशन, गोल, इंटीग्रेशन और इंटीग्रेशन और लेटेंसी, जो हम पढ़ेंगे कि सामाजिक व्यवस्था के लिए इन चारों का होना बहुत ज़रूरी है। पैटर्न, पैटर्न वेरिएबल क्या जो इसको कहते हैं हम प्रतिमान परिवर्त, मतलब मनुष्य का व्यवहार, स्थिति, को देखकर बदलना, किस किस वेरिएबल को देखकर बदल जाता है वो हम पढ़ेंगे। समाज का स्वरूप कैसे बदल जाता है वो पढ़ेंगे। हमारे नेक्स्ट सब यूनिट है रॉबर्ट के मर्टन, इसने सिर्फ दो तीन ही टॉपिक दिए हैं। लेटेंट मैनिफेस्ट फंक्शन, जिस प्रकार इसने एक जनजाति के नृत्य का उदाहरण लेके बताया कि नृत्य करती है तो उसमें क्या होता है, वो एक वर्षा की कामना करते हैं, वो एक लेटेंट मैनिफेस्ट फंक्शन है, मतलब प्रत्यक्ष हमको दिख रहा है कि वर्षा की कामना कर रहे हैं, लेकिन उसमें एक छिपा हुआ लेटेंट फंक्शन भी है कि उससे उनके बीच में एकता का प्रसार होता है। हम पढ़ेंगे कन्फर्मिटी एंड डेवियंस, मतलब अनुरूपता और विसामान्यता, ये हम पढ़ेंगे। विसामान्यता क्या है, कन्फर्मिटी क्या है। अगर सांसारिक लक्ष्य और साधन सुसंगत हैं, मेल खाते हैं तो हम कहते हैं इसको कन्फर्मिस्ट हैं, अगर मेल नहीं खाते तो हम कहते हैं वो कुछ अलग चलता है समाज से, इसको हम विसामान्य कह सकते हैं। रेफरेंस ग्रुप, रेफरेंस ग्रुप क्या होता है, ये एक ऐसा समूह होता है जो व्यक्ति अपने जीवन में उसको अपना आइडल घोषित करके व्यवहार करता है, या इसको हम नकारात्मक रूप में लें जिसकी तरह हम नहीं बनना चाहते, वो भी हमारा एक रेफरेंस ग्रुप है। और आगे हम पढ़ेंगे मिड, इसने दो ही बताया, सेल्फ और आइडेंटिटी, सेल्फ और आइडेंटिटी, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारी यूनिट है स्ट्रेटिफिकेशन एंड मोबिलिटी, मतलब स्तरीकरण और गतिशीलता किस प्रकार है, इक्वलिटी क्या है, इनइक्वलिटी क्या है, हायरार्की स्तरीकरण क्या है, एक्सक्लूजन क्या है, पुअर्टी एंड डेप्रिवेशन क्या है, इनके बीच में क्या संबंध है, एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे का कारण है। थ्योरी ऑफ सोशल स्ट्रेटिफिकेशन पढ़ेंगे हम, जो समाज में स्तरीकरण उसके सिद्धांत क्या है, जिस प्रकार फंक्शनिस्ट ने कुछ अलग सिद्धांत बताए, मार्क्सवादियों ने कुछ अलग सिद्धांत बताए, वेबर ने कुछ अलग सिद्धांत बताए। और इसके बाद हम पढ़ेंगे total stratification of class, status group, gender और एथनिसिटी, रेस के कारण समाज में स्तरीकरण के क्या क्या प्रभाव हैं, किस प्रकार लिंग के आधार पर समाज में स्तरीकरण होता है, किस प्रकार निर्जातीयता के कारण समाज में स्तरीकरण होता है, किस प्रकार रेस के कारण समाज में स्तरीकरण होता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है social mobility, open and close. क्या समाज में मोबिलिटी बंद व्यवस्था है या खुली व्यवस्था है, type of mobility, source and cause of mobility. Next हमारा टॉपिक है works and economic life, works and economic life की हमारी यूनिट है ये, वर्क एंड काम और आर्थिक जीवन में क्या है। इसमें social organisation of work in different type of society, slave society, Das feudal, industrial society, ये हम कह सकते हैं हम उद्विकास समाज का हो रहा है, उसमें क्या है, समाज की व्यवस्था बदल रही है।
Formal informal organisation of work, औपचारिक और अनौपचारिक संगठन है काम का। मतलब फॉर्मल में क्या रूल हैं, क्या विशेषताएँ हैं, इनफॉर्मल में क्या रूल हैं, क्या विशेषताएँ हैं, क्या सिक्योरिटी हैं लेबर के लिए, इसके बारे में हम पढ़ेंगे और सामाजिक दृष्टि, समाजशास्त्रीय दृष्टि से ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारा लेबर और सोसाइटी, लेबर और सोसाइटी ये भी हम देखेंगे। नेक्स्ट हमारी यूनिट है seventh, politics and society. Politics और सोसाइटी, समाजशास्त्र में राजनीति का क्या योगदान है, उसकी क्या क्या सिद्धांत हैं। सोशोलॉजिकल थ्योरी ऑफ पावर, जिस प्रकार वेबर ने कुछ अलग दी है, दुर्खीम ने कुछ अलग दिया है, अन्य जो समाजशास्त्री उन्होंने थ्योरी ऑफ पावर की अलग अलग यूनिट दी है। पावर इलाइट जिस प्रकार मिल्स है, प्लेटो है, हम इसके बारे में पढ़ेंगे। और hierarchy, pressure groups, political party, इसके बारे में अलग अलग थिंकरों ने क्या कहा है वो भी पढ़ेंगे। हेराल्ड लॉस्के ने क्या कहा है, इसी तरह हम प्रेशर ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे, क्या इसका योगदान है समाज में, क्या मतलब नीति निर्माण में क्या नीति के ऊपर नकारात्मक प्रभाव है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट यूनिट है नेशन, राष्ट्र, स्टेट, राज्य, सिटीजनशिप, नागरिकता, डेमोक्रेसी, लोकतंत्र, सिविल सोसाइटी और आइडियोलॉजी, विचारधारा। इनका सामाजिक आंदोलन में, समाज के रूपांतरण में क्या योगदान है, लोकतंत्र क्या होता है, इसका क्या प्रभाव है, क्या महत्व है, क्या वो है। हमारा नेक्स्ट यूनिट है प्रोटेस्ट, विरोध करना, एजिटेशन, आंदोलन, सोशल मूवमेंट, सामाजिक आंदोलन, कलेक्टिव एक्शन है ये सामूहिक क्रिया और एकल व्यक्ति द्वारा क्रिया, इनमें डिफरेंस क्या है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, क्या उद्देश्य है, क्या इसको स्तर के रूप, किन स्तरों का प्रयोग किया जाता है, उसके बारे में पढ़ेंगे। रिवोल्यूशन क्या, क्रांति, समाज में कितना बदलाव आता है, कम आता है, ज़्यादा आता है, किस तरीके से उत्पन्न होते हैं, क्या स्टेज होती हैं, क्या क्या कारण हो सकते हैं, क्या क्या उद्देश्य हो सकते हैं, हम इस यूनिट में पढ़ेंगे, सब यूनिट में पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारी है eighth unit religion and society. Religion and society, इसमें क्या है, रिलीजन, सोशोलॉजी थ्योरी ऑफ धर्म की जो समाजशास्त्रीय वो क्या है सिद्धांत, वेबर ने क्या बताया इसके बारे में, मार्क्सवादी ने क्या बताया, जो धर्म का प्रकार्यवादी ने क्या बताया, और इस प्रकार अन्य जो समाजशास्त्री हैं जिस प्रकार हम कह सकते हैं मेलिनोस्की ने क्या बताया, पार्सन्स ने क्या बताया। और हमारे नेक्स्ट हमारी है टाइप्स ऑफ रिलीजियस प्रैक्टिस के कौन कौन सी है, जिस प्रकार एनिमिज्म है, मोनोमिज्म है, प्लूरलिज्म है, सेक्ट, कल्ट, इनके बारे में हम पढ़ेंगे डीपली, अच्छी तरह से पढ़ेंगे जो आपके पेपर के लिए लाभदायक हो और आपको फ़ायदा हो। नेक्स्ट हमारी यूनिट है रिलीजन इन मॉडर्न सोसाइटी, जो आधुनिक समाज उसमें रिलीजन का क्या रोल है, धर्म और साइंस का क्या रोल है, धर्मनिरपेक्षता क्या है, रिलीजियस रिवाइवलिज्म क्या है, फंडामेंटलिज्म क्या है, मतलब इसके बारे में हम डीपली पढ़ेंगे और जो यूनिट वाइज पढ़ेंगे, टॉपिक वाइज पढ़ेंगे, हर शब्द को उठाएँगे और उसके बारे में अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट यूनिट हमारे सिस्टम ऑफ किनशिप, इसमें कुछ सब टॉपिक हैं, फैमिली, परिवार, हाउस होल्ड, गृहस्थ, मैरिज, विवाह, टाइप और फॉर्म, फॉर्म फैमिली, फैमिली क्या क्या रूप हैं, एकल परिवार है, संयुक्त ज्वाइंट फैमिली है, या क्या कहते हैं उसको विस्तृत परिवार, यानी मतलब सेपरेट परिवार, लीनेज, वंश, डिसेंट, वंशानुक्रम क्या है, सिंगल लीनेज है या मैट्रिनियल है, पैट्रिनियल है, पेट्रार्की, पितृसत्ता, सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर, लिंग के आधार पर कैसे विभाजन होता है, कंटेम्पोरेरी ट्रेंड्स जो वर्तमान में क्या है इनके बारे में, परिवार के बारे में। तो हमारी लास्ट फर्स्ट पेपर की है यूनिट है social change in modern society. इसमें कुछ थ्योरी पढ़ेंगे, डेवलपमेंट डिपेंडेंसी पढ़ेंगे, एजेंट्स ऑफ सोशल चेंज पढ़ेंगे, एजुकेशन एंड सोशल चेंज पढ़ेंगे, मतलब शिक्षा का समाज में क्या परिवर्तन है, समाज सामाजिक परिवर्तन के क्या क्या कारक हैं, विकास और पराश्रितता का क्या मुद्दा है, किस प्रकार निर्भर हैं, डिपेंडेंसी डेवलपमेंट किस प्रकार एक दूसरे जुड़े हुए हैं, साइंस और इसका टेक्नोलॉजी का क्या योगदान है सामाजिक परिवर्तन में। इस तरह हमने देखा कि हमारे पेपर वन की सभी यूनिट पूरी हो गई। और नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे पेपर टू सिलेबस। तो अगर दोस्तों अच्छी लगी वीडियो तो मोटिवेशन के लिए और मेरे प्रयास स्टार्टिंग प्रयास के लिए आप इसको सब्सक्राइब करें चैनल को और आगे बढ़ें, तैयारी करते रहें पॉजिटिव वे से। धन्यवाद दोस्तों।